Hello friends, my name is Gaurav Kumar. Hope you all are good. So today we will see how to make bootable pen drive using CMD. आज हम देखेंगे कि pendrive को CMD के द्वारा किस तरह bootable बनाया जाता है। तो pendrive को bootable बनाने के लिए you must have a pen drive which is more than four G B. तो आपके पास एक pendrive होनी चाहिए जो कि चार जी बी से ज़्यादा की हो। ओके, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं, मैंने अपनी pendrive को Laptop में इंसर्ट कर लिया है। देख सकते हैं आप, अट्ठाईस जी बी की pendrive है। So and Windows I S O file should be available in your P C. आपके पास विंडो की I S O file होनी चाहिए। अगर आपके पीसी में विंडो की I S O file नहीं है तो आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तथा अगर आप यह देखना चाहते हैं कि विंडो की I S O file को कैसे डाउनलोड करना है तो उस वीडियो का लिंक भी मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। So let me start the video. तो pendrive को CMD के द्वारा bootable बनाने के लिए हमको CMD को ओपन करना होगा। सो, उसके लिए आपको विंडो के सर्च बार में CMD टाइप करना है और उसके बाद रन एज एडमिनिस्ट्रेटर करना है। अगर आपके पीसी में ये ऑप्शन नहीं शो हो रहे हों तो आप यहाँ पे राइट क्लिक करके रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कर सकते हैं। सो, सबसे पहले आपको लिखना है डिस्क पार्ट, एंटर कर देना है। उसके बाद आपको लिखना है लिस्ट डिस्क। लिस्ट के तथा डिस्क के बीच में स्पेस होना चाहिए, एंटर कर देंगे। अब आप देख सकते हैं कि हमारे पीसी में जो pendrive इंसर्ट है वो यहाँ पे शो हो जाएगी। सो डिस्क वन ट्वेंटी एट जी बी की ये हमारी pendrive है, तथा डिस्क जीरो ये हमारे पीसी की हार्ड डिस्क है। सो, उसके बाद आपको यहाँ पे उसके बाद आपको राइट करना है सेलेक्ट डिस्क वन। हमारी pendrive डिस्क वन है, सो उसके अकॉर्डिंग हम डिस्क वन को सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद एंटर करेंगे। So disk one is now selected disk. उसके बाद हम यहाँ पे लिखेंगे क्लीन, एंटर कर देंगे। तो उसके बाद लिखेंगे क्रिएट पार्टीशन प्राइमरी।
उसके बाद एंटर कर देंगे। स्पेस का आपको ख़ास तौर पर ध्यान रखना है। सो, उसके बाद लिखेंगे सेलेक्ट पार्टीशन वन, एंटर कर देंगे। है। उसके बाद आपको अपनी Pendrive को फॉर्मेट कर देना है। Format is equal to F S space N T F S space quick. अगर आपकी Pendrive में कोई आपका इम्पोर्टेंट डेटा हो तो आप उसको पहले ही निकाल लें, क्योंकि bootable बनते समय Pendrive फॉर्मेट हो जाती है। सो एंटर करेंगे। सो Pendrive फॉर्मेट हो रही है। सो Pendrive फॉर्मेट हो गई है। उसके बाद आपको लिखना है यहाँ पे एक्टिव। उसके बाद एंटर कर देंगे। तो उसके बाद एग्जिट कर देंगे, फिर एग्जिट कर देंगे। अब हमारी जो विंडो की आईएसओ फाइल है जो हमने डाउनलोड करके रखी है, सो जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं विंडो 10 की आईएसओ फाइल, इस पर राइट क्लिक करेंगे, माउंट पर क्लिक करेंगे और इसको यहाँ से सभी को कॉपी करके अपनी Pendrive में पेस्ट कर देंगे। यहाँ पे आपको पेस्ट कर देना है। सो, इसमें थोड़ा टाइम लगेगा तो वीडियो को मैं पॉज कर देता हूँ। सो, इस प्रोसेस के कंप्लीट होने के बाद आपकी Pendrive bootable बन जाएगी। अब आप अपने Computer के दिस पीसी में जाके चेक कर सकते हैं कि आपकी Pendrive bootable बन गई है। जैसा कि आप देख सकते हैं आपकी Pendrive का सिंबल चेंज हो जाएगा। सो, अगर आपके पास कोई Computer या Laptop है तो आप हमारे Channel को ज़रूर Subscribe करें, क्योंकि हमारी सभी वीडियोस Computer से रिलेटेड होती हैं। So thanks for watching.